आप इंटरनेशनली सर्टिफाइड यूज़र हैं Thomas PPA HJA. Personal profile analysis PPA provides behavioral assessment of an individual and human job analysis provides a behavioral benchmark for a job role. 24th Rotary District Conference RJ District 3220 जो कोलंबो में हुआ था उसमें आपको इनवाइट किया था along with international speakers and Miss World Rolene Strauss South Africa की। आपने बहुत सारे सेशंस किए हैं सिक्योरिटी फोर्स के, जैसे Indian Army, Navy, Air Force, Coast Guard, BSF, CRPF, CISF, RPF, State Police Forces, MP Police, Rajasthan Police, Assam Police, Delhi Police, Telangana Police, Haryana Police etcetera. बहुत सारे ट्रेनिंग मॉड्यूल्स बनाए हैं, बहुत सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स, डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट, बड़ी लंबी लिस्ट है तो उसको मैं नहीं करूँगा। IT company में इनके प्रोग्राम्स हुए हैं, टीसीएस में, Accenture, Infosys, Polaris, HP Chennai. Educational institutions में इनके प्रोग्राम हुए हैं, आईआईटीज़ में, JNU, National Law University Delhi, various arts, science and commerce colleges, Doctor MGR Educational Research Institute Chennai, Tata Institute of Social Sciences, ITM Mumbai, IITM Delhi, NIT Warangal. बहुत सारे होटल्स के लिए आपने प्रोग्राम किया, हयात, ताज, लीला, बस कर। <laughs> तो इनका इतना, और इनकी एक यूनिक स्टाइल है कि ऑडियंस को बोर नहीं होते थे, होने देते और ऑडियंस को सोने भी नहीं देते। तो ओवर टू गिरीश भाई नाउ। ओम शांति।
मैं बोर हो रहा था मेरा सुन के, तो आपका क्या हाल होता? I want you to repeat this word after me. Will that be fine? Okay. <clears throat> Om Shanti. थोड़ा प्यार से कहिए, मुस्कुरा कर कहिए, मुस्कुरा कर, थोड़ा जोश और उमंग उत्साह से कहिए। वंडरफुल। नमस्ते। हाथ कौन जोड़ेगा? घर वाले? अच्छा, खुद ही जोड़ने वाले। ओके, ठीक है। गुड सॉरी, हाँ, good morning. Good morning. Is your morning good? Why is your morning good?
हाँ जी, ओह wonderful, thank you. Morning good क्यों है? हाँ जी, अच्छा, जहाँ आप लोग रहते हैं वहाँ अच्छे लोग नहीं रहते क्या? यहीं पे अच्छे लोग रहते हैं। अच्छा, मैं बताऊं, वैसे तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन एक अंदर की बात और असली बात ये है, <clears throat> for all the ladies here, खाना नहीं बनाना पड़ रहा है, घर का काम, यस और नो, या आराम ही आराम है। और जितने भी हमारे पुरुष यहाँ बैठे हैं, जेंट्स, आज नौकरी पे नहीं जाना पड़ रहा है, नो वर्क। यस, ताली बजाई है, देखा, ये सही है। ये तो असली बात थी, बाकी अच्छे लोग हैं, आप हैं, ये सब तो ऊपर ऊपर की बात थी, ठीक है। चलिए, आप सभी का <clears throat> Brahma Kumaris के इस मेरी ब्यूटीफुल कैंपस में, Security Services Wing के इस प्रोग्राम में भगवान की तरफ से, my personal behalf से और हमारे जितने भी सीनियर ब्रदर सिस्टर्स हैं उनकी तरफ से आपका बहुत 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 हार्दिक स्वागत है, स्वागत है और धन्यवाद भी है कि that you have come here. या क्लैप फॉर योरसेल्फ। आज का जो विषय है वो है मैनेजिंग चैलेंजिंग सिचुएशंस और चैलेंजिंग टाइम्स। इस विषय को समझने के लिए आ, मेरा आपके लिए कुछ कंडीशंस हैं। वो कंडीशन आप देखना, एक्सेप्टेबल हो तो आप स्वीकार करना, नहीं है तो बता देना। See, let us see how we can work on to it, ठीक है। <clears throat> uh, पहला कंडीशन ये है कि आपको मेरी कोई भी बात माननी नहीं है। Please don't accept anything what Girish has to tell you, ठीक है। जब मैं ये कहता हूँ तो कुछ लोग मन ही मन सोचते हैं, टकलू तू क्या सोच रहा था, तेरी सब बात मान लेते। इतना ज़्यादा गलतफहमी में नहीं रहो कि what ever you से हम मान लेते थे, इतना भी रॉन्ग इंप्रेशन में नहीं रहिए। क्यों नहीं मेरी बात को स्वीकार करना? I mean, आप सुन लीजिए, <clears throat> सुन के समझ करके, if you feel कि ये बातें हमारे जीवन में लाभप्रद है, बेनिफिशियल है, it will add value, it is good, तो स्वीकार कर लीजिए, अन्यथा लीव it. जस्ट because भाई साहब ने मेरा इतना लंबा चौड़ा परिचय दिया, don't go by that. Is that okay? हम लोग थोड़ा मतलबी और सेल्फिश भी तो होते ही हैं। और इंडियन साइकोलॉजी अगर मैं बताऊं, I mean बुरा मत मानना, मैं भी इंडियन ही हूँ ना, मैं प्राउड इंडियन।
आपको और मुझे अगर स्टेशनरी की दुकान में जाकर पाँच रुपए का पेन भी खरीदना होगा ना, ऐसे ही पाँच रुपए का कॉइन दे के जेब में आप पेन लेके वापस नहीं आते हो। You will scribble the pad and see काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पाँच रुपए के पेन में भी स्क्रूटनाइजेशन होता है, वेरिफिकेशन होता है। तो ये तो बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट विषय है जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं। It will be very close to our lives. So I want you to thoroughly scrutinize me, अच्छी तरीके से। वो पाँच रुपए की तो कोई वैल्यू नहीं है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू है, राइट? नंबर टू, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि नॉट नेसेसरली कि इस विषय पर मैंने एक्सपर्टाइज हासिल किया है। आप जो यहाँ बैठे हैं बहुत सम्माननीय सभा हैं, ऑफिसर्स हैं और भी लोग हैं, maybe you are much more experience than me. मेरा जितना फिजिकल एज होगा उतना आपका एक्सपीरियंस होगा of your profession. So what I am trying to say is that I am not an expert in it, I am just a facilitator, और मैं इस विषय को बहुत अच्छी तरीके से लेके जाएंगे, टू अ इवॉल्व करेंगे so that we understand it. इसका मतलब ये भी है, द सेकेंड कंडीशन, आपको भी मेरे साथ पार्टिसिपेट करना है। मैं यहाँ बैठ के बोलता रहूँ, बोलता रहूँ, बोलता रहूँ और आप बैठ के बोलिए। अच्छा ठीक, कभी कभी मुझे कम सुनाई देता है, मुझे ऐसा लगा सोते रहें, सोते रहें, सोते रहें। सोने के समय पे आवाज़ भी ज़्यादा नहीं आता है, ठीक है। और मुझे भारत के लोग तो अति प्रिय लगते हैं, विदेशी भी अच्छे लगते हैं, but Indians are too good, too smart, beyond comprehension. मेरे जैसे ओरेटर्स कहो, स्पीकर्स कहो, क्लास कराने वाले कहो, भारत के ऑडियंस को देखकर हमको पता ही नहीं चलता कि भारत के लोग सुन रहे हैं कि सो रहे हैं। भारत की जनता आंखें खोल के भी सो सकते हैं। They can keep nodding the head also in between, <laughs> ताकि हमको बुरा ना लगे कि भाई आप चालू रखो, हम तो अच्छी खासी सो। So I have a request, आप लोग पार्टिसिपेट करेंगे? वंडरफुल। आप भी मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा to the best of my capacity जवाब देने का। मैं तो बहुत प्रश्न पूछूंगा, ठीक है, और मैं भी चाहूंगा कि आप भी उत्तर दें, ठीक है ना। I am not looking at a right answer, I am just looking at an answer, ठीक है। कुछ लोगों को फिर तकलीफ होती है, मैं कुछ बोलूंगा तो कुछ गड़बड़ हो जाएगा तो लोग क्या कहेंगे। जो आपके मन में आ रहा है आप बोल सकते हैं, ठीक है। <clears throat> पहला प्रश्न, सॉरी यार, कुछ लोग बोल रहे हैं यहाँ हम लोग तो मजे करने आए थे, अब ये हमको परेशान कर रहा है आस्किंग क्वेश्चंस। <laughs> ठीक, अच्छा, पहला प्रश्न, आप लोगों को टेंशन होता है?
होता है? Yeah. कुछ एक दो लोग बहुत कॉन्फिडेंट है, ठीक है ना, इतने खुशी और उमंग और उत्साह से होता है ना, तो तुम क्या कर लेगा, आज तक तो कोई कुछ कर नहीं पाया। <laughs> We only have to suffer through whatever we are. So situations जब डिफिकल्ट हो जाता है तो there is lot of stress and strain, correct? जिनको जिनको स्ट्रेस होता है हाथ ऊपर उठाइए। क्या बात, सचमुच आप बहुत अच्छे लोग हैं। I mean, Bharat की सुरक्षा की जिम्मेवारी आपके कंधे पर है और बहुत सही लोगों के कंधे पर है। मुझे बड़ा सुरक्षा महसूस हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि आधा से ज़्यादा मोर देन 90% मुस्कुरा के हो रहे होता है। तो क्या है, वो तो हमारे लिए कोई बड़ी बात ही नहीं है। मुस्कुराहट तो हमारा नेचुरल ट्रेट है, होता है तो क्या बड़ी बात है, ठीक है, गुड। सेकंड क्वेश्चन, आप में से वो लोग कृपया हाथ ऊपर उठाएँ जिनको टेंशन नहीं होता है। अच्छा, क्या बात है जी, वंडरफुल। ताली बजाइए इन सब के लिए, वंडरफुल, ग्रेट। बीच बीच में तालियाँ मैं बजाने के लिए कहूँगा, क्योंकि हो सकता है आपके ताली बजाने से आजू बाजू वाला फिर भी जग जाए जो कोशिश कर रहा है, इसीलिए बजाते रहिएगा। जब मैंने सेकंड प्रश्न पूछा था ना, वो लोग हाथ ऊपर उठाएँ जिनको स्ट्रेस नहीं होता है, तो मैंने देखा, this is my observation, शायद आपने भी ऐसा किया होगा, एक दो लोग बीच में हाथ ऊपर उठाए हैं, बाकी लोग पता है क्या करते, देखते कौन है कौन है, ये कैसे बच गया, अरे हमारे ही प्रोफेशन का और इनको टेंशन ही नहीं होता, और हाँ हमारी जान जा रही है, और इतना बुरा लगता है ना उनके हाथ देख करके। और कुछ लोग तो ये भी सोच करके मन उनका शांत हो जाता है कि ये स्पेशल कैटेगरी के लोग हैं, ये टेंशन लेते नहीं हैं। क्या बात है, देने वाले की कैटेगरी में उनको बोलो ये रिपोर्ट जल्दी करना, हम्म, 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 हम्म। अरे उनका हम्म, हम्म देख करके हमारा बीपी चढ़ जाता है, अरे कुछ तो बोलिए, I mean such an important file, hmm, hmm, जल्दी चाहिए, हम्म, हम्म, अरे अर्जेंसी भी तो दिखना चाहिए। चलिए गुड। थर्ड कैटेगरी, आप लोग टेंशन लेते हैं या देते हैं? क्या बात है, ये वाला एरिया थोड़ा खतरनाक है, <laughs> ठीक है, यहाँ बहुत ही वंडरफुल लोग बैठे हुए हैं, ठीक है ना। ये जरूर कोशिश करेंगे मेरा जितना थोड़ा बचा कुचा है उसको भी सफाया करने। लुक एट सर्स कॉन्फिडेंस, दोनों लेने देने में हम लोग माहिर हैं, ठीक है ना। Third and the most dangerous question पूछूं? Can I? Okay good. आप में से वो लोग कृपया हाथ ऊपर उठाएँ जिन्होंने अभी तक हाथ नहीं ऊपर उठाया, और बताएँ ये कौन सा कैटेगरी है। <laughs> बजाइए ताली, एक बार तो बजा सकते हैं।
एक बार I was doing a program for the Indian Army, ठीक है, मैंने यही प्रश्न पूछा, क्योंकि जब मैंने कहा जिनको टेंशन होता हाथ ऊपर उठाओ, कुछ लोग थे। मैंने फिर पूछा जिनको टेंशन नहीं होता है वो हाथ ऊपर। <laughs> तो मैंने कहा ये तीसरा कैटेगरी कौन सा है जिसमें दोनों में आपने हाथ नहीं ऊपर उठाया? तो उनके बड़े साहब सीओ साहब बैठे हुए थे, उन्होंने कहा गिरीश जी मैं बताता हूँ, मैं तो इनका माई बाप हूँ, मेरे को तो इनके रग रग से सब कुछ वाकिफ है। मैंने कहा please go ahead, you speak for your team. तो पता है उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा गिरीश जी ये तीसरा कैटेगरी उन महान आत्माओं का कैटेगरी है जिनको हाथ ऊपर उठाने में ही टेंशन हो रहा है। <laughs> क्यों जबरदस्ती परेशान कर? I mean, they are full of stress. Sitting and listening to itself is a bhari stress. Forget about responding to you. ठीक है, चलिए. Thank you so much. Huh? You're a very vibrant audience. Uh, I mean, I could feel that. ठीक है. <clears throat> पता है मैं क्या कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों? I'm trying to make you smile and feel easy and relaxed. बुरा मत मानिएगा, फिर भी कुछ महान लोग हैं। तो मेरा छोटा सा प्रश्न है, अभी नहीं मुस्कुराएंगे तो फिर कब मुस्कुराएंगे? आधा से ज्यादा जिंदगी तो, you know, the best, the most potent, powerful, शक्तिशाली एंटीडोट दवाई स्ट्रेस को दूर करने के लिए, भगाने के लिए, वो सिचुएशन को स्टडी होके, स्टेबल होके, पीसफुल होके, पावरफुल होके सामना करने के लिए one of the most potent medicine is what we call it as smile, is being happy. जितना हम खुश रहेंगे अंदर से, हमारे बाहर की दुनिया भले बहुत चैलेंजिंग भी हो, उसको सामना करने की ताकत आ सकती है। <clears throat> I'll give you a very simple example. Last night, I mean, I had a flight from Mumbai. I came from Vizag to Mumbai. I had a hopping flight and then to Ahmedabad. 6:30 की मेरी फ्लाइट थी। वहाँ एक सिंगल इंजन वाला एक छोटा सा 9 सीटर वाला प्लेन जो है ना, वो थोड़ा स्किड कर गया और रनवे को ब्लॉक कर दिया। So then the flight took at 12:30 in the night. I reached here at around 1:30 in Ahmedabad. <clears throat> Passengers, वो बेचारा ग्राउंड स्टाफ को इतना सुनाया, इतना सुनाया, इतना सुनाया, बोला साहब मुझे ही नहीं पता फ्लाइट कब टेक ऑफ करेगी। उन्होंने सब जगह डाइवर्ट कर दिया, अहमदाबाद, गोवा, सूरत, बड़ौदा। हर 2 मिनट में एक फ्लाइट लैंड होती है मुंबई में। 2 घंटे के लिए सोच लीजिए कितने फ्लाइट्स होंगे। अब वो एटीसी बेचारा कोशिश कर रहा है एक एक को, एक एक को बाय वन बाय वन। अब हमारा फ्लाइट कौन से नंबर पे है वो ग्राउंड स्टाफ कैसे बताएगा?
And people were so agitated, so frustrated. And end में क्या हुआ, कितनी भी गाली दी ग्राउंड स्टाफ को, वो टाइम पर अपने टाइम पर आया। उसने अप, अब उन्होंने हमको बस में बिठा दिया, दो हम आधा घंटे बस में ही खड़े हुए हैं। फिर उन्होंने हमको प्लेन में बिठा दिया, वो भी दो घंटे हम वहीं खड़े हुए हैं। See, until unless the ATC gives the approval, the pilot आपके फ्रस्ट्रेशन से थोड़ी ना गाड़ी चलाएगा, जिंदगी आपके फ्रस्ट्रेशन से थोड़ी ना चलेगा, जिंदगी आपके मनमानी से थोड़ी ना चलेगा। हर चीज का एक डिसिप्लिन है, एक लॉ है। अब प्रश्न ये उठता है कि आपको अंदर की दुनिया को इजी करना है या बाहर की दुनिया को देख के फ्रस्ट्रेटेड होना है। I hope you are understanding. ये पति लोग बहुत अच्छी तरह समझ रहे हैं, यस, इनको रिलेट हो रहा है, ठीक है ना। और ना lighter vein, don't take it otherwise. Generally ऐसा पाया गया है लाइफ में आठ कारण होते हैं जो बहुत चैलेंजिंग हैं, उसकी वजह से मनुष्य को डिफिकल्टी महसूस होती है। वर्ल्ड ओवर साइकोलॉजिस्ट ने एट प्राइमरी रीजंस ढूंढे। I will share it with you, आप रिलेट करना, और अगर आपको लगता है आठ के अलावा भी कुछ है तो प्लीज़ शेयर करना मेरे साथ। प्लीज़ थोड़ा मुस्कुरा कर बैठिए, आपको देखकर मुझे टेंशन हो रहा है, ठीक है ना, please don't do that. Okay, पहला कारण टेंशन का है आर्थिक समस्या, financial health of a family. और मैं जानता हूं दोस्तों, आपको और मुझे मुकेश अंबानी जितना हमको हजार करोड़ रुपए नहीं चाहिए, हमको अपने जीवन के लाइफ के स्टैंडर्ड को, घर के आरामदायक स्थिति से घर चले उतना भी मिल जाए तो हम बहुत खुश हैं, लेकिन उस पर भी थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है तो परिवारजनों को स्ट्रेस हो जाता है। यस और no? Okay. Second reason for stress, अब ये थोड़ा क्रिटिकल है और मुझे ये बताते हुए बहुत अफसोस भी होता है, बड़ा दुख भी होता है, but that's the ground reality. होना तो नहीं चाहिए, but that is it, how it is. Second major reason which brings you lot of challenge, turmoil, stress to an individual is relationship. संबंधों में बड़ी खींचातान है। It could be a husband wife, it could be you know parent and children, it could be between any two individual. हाँ या ना? अगर मैं आपसे पूछूं सिंपल रिलेशनशिप, आज मैं सिंगल हूं, I want to get into a relationship, I will get married. परिवार या शादी का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य तो सुख, शांति, आनंद, प्रेम। एक तो कोई तो है जो मुझे समझेगा अनकंडीशनली, एक तो है जो मेरे लिए जिएगी।
आपके चेहरे मुझे बता रहे हैं कि कितने पीड़ित हैं हम लोग, ठीक है। बोले ये कहाँ होता है? One to understand you, one to unconditionally love you, one to support you, the whole world may be against you, but एक तो है वो विल अंडरस्टैंड कि why did I do this way और मैंने ऐसा क्यों कहा, वो सब उद्देश्य, बट वास्तविकता क्या है? What is the ground reality? अगर मैं आपसे पूछूं संबंधों में मैं इतना खिंचाव क्यों है? Why relationship today seems to be so toxic? The toxicity is so high in a relationship. Either of the partner or anybody in a relationship feels suffocated. बोलते यार घुटन हो रही है हमको, इससे अच्छा तो हम तुम्हारे साथ रहना ही नहीं है पसंद करते। I'll be more peaceful without you. Not necessarily here, but that's how the situation is by and large. और संबंधों में इतना ज्यादा तनाव पता है क्यों है? उसका एक कारण है और वो है एक्सपेक्टेशन, अपेक्षाएं। ये बहुत रॉयल वर्ड है अपेक्षाएं। अ, महिलाओं के लैंग्वेज में अगर बोलूं, थोड़ा क्रूड लैंग्वेज में अगर बोलूं, तो जैसा मैं चाहती हूं जैसे तो तुम करते हैं। कुछ लोग ताली भी बजा रहे हैं, ठीक है? That is not done. They couldn't stop relating to it. मतलब करेक्ट, ऐसे ही है, ये बिल्कुल परफेक्ट बोला। एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेशन छोड़ो, जैसा मैं चाहती हूं या चाहता हूं, you don't do it. Can I ask you a question? जैसे दूसरे, दूसरे could be anybody, office, professional life, family life, social life, you know, आपका जो भी ग्रुप्स होंगे, एनीबडी, बी ओ डी वाई, जैसे दूसरे चाहते हैं वैसे आप और मैं हमेशा करते हैं। और जब मैं ऐसा कहता हूं कभी करते हैं, तो किसी ने कहा बिल्कुल नहीं। वो बिल्कुल में बहुत ज्यादा एम्फेसिस था, ठीक है ना, बिल्कुल नहीं। बट जैसे मैं चाहता हूं सामने वाला तुरंत अभी के अभी करे। इक्वेशन लेवल प्लेइंग नहीं है my dear audience, yes और नो? आपको नहीं लगता हम सब हिटलर के खानदान वाले हैं? द वे अदर्स वांट, देखता हूं, सोचता हूं, बताता हूं, हम्म, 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 लेकिन <laughs> जैसा मैं चाहूं you do it immediately, no questions asked. You should not ask question. I commanded, you have to follow it. I can be a husband, I can be a father, I can be a boss, I can be anybody for that matter. Expectation कहां से आया?
So what I'm doing is I'm going doing a regression. I'm doing a regression analysis of the problem which seems so obvious, the underlying cause, the root cause. So the question is, what's the root cause of expectation? और आज मनुष्य अनफॉर्चुनेटली मनुष्य समझता है एक्सपेक्टेशन इज नेचुरल. वो तो मनुष्य हूँ, परिवार में हूँ, समाज में हूँ, तो expectation is bound to happen. And maybe, I don't want you to believe me, maybe ये सब हमारे जो बिलीफ सिस्टम है वो बहुत इरोडेड है, बहुत आउटडेटेड है, बहुत रिडंडेंट है। It's just not adding value to you. Will you buy a pen which is not working even if it is worth five rupees? No, I am not interested. यार पांच रुपए का पेन काम नहीं कर रहा, हम नहीं लेंगे। और यहां देखिए हमने क्या क्या खरीद करके अपने जेब में रखा हुआ है, हमारे सिस्टम में मैंने डाउनलोड करके रखा है, और मुझे ही नहीं पता कि it is the systems which is the root cause and it is troubling me so much. And maybe ये जो दो तीन दिन ये जो आपको एक्सपोजर है जिसको हम आध्यात्मिकता कहते हैं, I mean आध्यात्मिकता is nothing to do with this white white, it is something more profound. आध्यात्मिकता कोई ड्रेस से थोड़ी ना साबित होता है। आप लोग अपना कॉम्बैट ड्रेस पहनते हैं, आपका ऑफिस का यूनिफॉर्म होता है, वैसे हमारा भी एक यूनिफॉर्म है, उसके पीछे कुछ लॉजिकल साइंटिफिक रीजनिंग हो सकता है, बट that doesn't mean कि आप लोग कलर ड्रेस में बैठे हैं तो आप कम आध्यात्मिकता आध्यात्मिक हैं and Girish is a more spiritual and an evolved individual, not necessarily. And Brahma Kumaris is not a religious organization. You have faith, you your belief system, आपका किसी भगवान पे, अल्लाह पे, वाहेगुरु पे, प्लीज हैव इट, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमको बहुत सम्मान है आपके विश्वास पर, आपके फेथ पे। So this is something more beyond religion. So spirituality का एक डेफिनेशन जो मैं समझता हूँ और मुझे बड़ा अच्छा लगता है, जो मुझे यहाँ से सीखने को मिला, is to be good. First, be good to yourself. You are creating expectation and for some reason the other person is not fulfilling it, और मैं दुखी हो रहा हूँ। और फिर मैं बहुत अच्छी तरह कह देता हूँ और बहुत सिंपली कह देता हूँ, इनकी वजह से मेरा लाइफ ऐसा है। अब ये सब जो बिलीफ सिस्टम है, it's not doing good to me. मेरा तो रात का नींद डिस्टर्ब हो रहा है, मेरा बीपी चढ़ रहा है, मेरा relationship. Second definition of spirituality is to make life easy. Science, technology, anthropology, sociology, pharmacology, any field of study, अध्ययन शास्त्र जो मनुष्य बुद्धि ने खोज किया, computers, technology, you name it, only one objective, to make life easy. Yes or no? जिस कुर्सी पे आप बैठे हैं, मेड इजी।
Aeroplane easy, microphone, amplifier. Girish का तो लाइफ इजी कर रहा है ना, मैं को चिल्लाना नहीं पड़ रहा है। प्लीज बताइए, ये सब तो है, लाइफ इजी है या कॉम्प्लिकेटेड है आज? मतलब कुछ तो कहीं मिसिंग है। हम तो चंद्रयान में सॉफ्ट लैंडिंग भी कर गए, और घर में सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो रहा है मिनट मिनट पे। पर चार लाख किलोमीटर बैंगलोर में बैठ के क्या, we were so proud, क्या इंडियन टेक्नोलॉजी है कि यहाँ बैठ के और आप minute by minute so much of precision. I think you watched it, we felt so happy. It's not because we did it, anybody could do it. Look at human intelligence. भले वो अमेरिकन हो, चाइनीज हो, रशियंस हो, कोई भी करे, मनुष्य बुद्धि तो देखिए, इतना दूर बैठ के you can control, और यहाँ एक फीट दूरी पर हमारे चार घर वाले को कोई सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो रहा। मुझे दुख इस बात का है कि आप ताली किसके लिए बजा रहे हो? <laughs> चंद्रयान के लिए या यहाँ का हार्ड लैंडिंग के लिए? <laughs> That really bothered me, ठीक है? और और maybe you felt what what was said was really apt, wonderful, too good. So relationship, expectation, expectation कहाँ से आए? Please check. ये सोचना कि मेरे जीवन में एक्सपेक्टेशन कितना अभिन्न अंग, इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, कहाँ से शुरू हो रहा है, उसका जेनेसिस क्या है, कैन उसके बिना भी लाइफ अच्छा रीति से जिया जा सकता है। ये है मेडिटेशन और spirituality. To introspect is to check. आप वाइट पहनो नहीं पहनो, उससे क्या फर्क पड़ता है जी? What I am doing is I am analysing myself, I am thinking. हर चीज में हम डिसीजन लेते हैं, इंजीनियरिंग करूँ कि मेडिकल करूँ कि आर्मी ज्वाइन करूँ, फिर प्रमोशन के लिए ये पढ़ूँ वो करूँ। I mean we all do it, but then थोड़ा सा introspection with respect to the challenges that I am facing. एक मैं आपको बिलीफ सिस्टम बताता हूँ, और उस जितने भी हम लोग यहाँ चर्चा करेंगे, at least what I will be speaking is, हमारा बहुत रॉन्ग मान्यताएं हैं बिलीफ सिस्टम है, जिसको हमने कभी भी ओपन अप करके रिविजिट नहीं किया है, रीडिफाइन नहीं किया है, री एग्जामिन नहीं किया है। चल रहा है चलने दो, ऐसे ही है, this is natural, this is natural, this is natural. On a lighter vein मैं आपको बताता हूँ एक्सपेक्टेशन कहाँ से, को बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, but on a lighter vein, मैं, मैं जब ट्वेंटी नाइन थर्टी का एज था तो मैं शादी नहीं कर रहा था, तो मेरे माता पिता मेरे पीछे लगे थे, शादी करो शादी करो शादी करो, और मैं टालता था, मैं डिलेइंग टैक्टिक्स अपना रहा था, देखता हूँ, बताता हूँ, सोचता हूँ, करता हूँ, हम्म, हम्म, हम्म। My mummy used to get really irritated.
और फिर मम्मी पूछती बेटा शादी क्यों नहीं कर रहा है? तो फिर मैं बहाने भी देता था, मुंबई में अपना घर खरीद लूं, गाड़ी खरीद लूं, थोड़ा घूम लूं। और एक बार तो ऐसी गलती से बोल दिया and I felt my statement was little hurting. मैंने कहा थोड़ा जी लूं। मम्मी ने आंखें बड़ी की, मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, मैं अभी भी जी रहा हूं, ठीक है ना, आप लोग भी जी रहे हैं। तो उनका ये क्वेश्चन था कि शादीशुदा वाले जीते नहीं है क्या? मैंने कहा नहीं नहीं, गलती से निकल गया, मतलब जी मतलब थोड़ा फ्रीडम के साथ जी लूं। एंड एक दिन मम्मी वाज सो फ्रस्ट्रेटेड, बेटा तू शादी क्यों नहीं करता? And I also was feeling bad कि मम्मी थोड़ा स्ट्रेस में है, तो उनको थोड़ा पैसिफाई करने के लिए engaged in a conversation with her. और मैंने मम्मी को कहा क्यों करूँ शादी? ओ she felt happy, convince होने के लायक तो आ गया है, और she was so confident कि मैं इसको मना लूंगी। एंड जो मैंने कहा क्यों करूँ शादी, जो मेरे मम्मी ने मुझे कहा, मेरे कानों से बात दिमाग को टच किया, अपील किया, और फिर दिल पर बात आ गई और मैंने तुरंत हाँ कर दिया। मैंने कहा कल सुबह उठते साथ first thing I get married. कुछ लोग इतने घूर के देख रहे हैं मुझे और सोच रहे यार तुम इतने सालों से शादी नहीं नहीं नहीं, इतना सडनली मम्मी ने ऐसा क्या ब्रह्मास्त्र किया, you agreed. आप लोग जानना चाहते हैं मेरे मम्मी ने क्या मुझे बताया? हाँ या ना? दूसरों के मामले में इतना ज्यादा जानकारी रखना अच्छी बात नहीं है। This is not right, that is not spiritual. हाँ हाँ हाँ, इंटरेस्ट तो देखो दूसरे के मामले में। <laughs> बहुत अच्छा। नहीं, नहीं, आप इतने अच्छे ऑडियंस से मैं बता देता हूँ, ठीक है ना। पता है मेरी मम्मी माता जी ने मुझे क्या बताया? मम्मी ने कहा बेटा शादी कर। मैंने कहा क्यों करूं? You know what she told me? बेटा शादी के बाद तेरे होने वाली पत्नी वो तुझे प्यार करेगी, वो तेरे घर को संवारेगी, वो तेरे जिंदगी को बनाएगी, वो तेरे बच्चे पैदा करेगी। ओ she'll make your life super. मैंने सोचा वाह यार डील कितना अच्छा है, सब वही करने वाली है, और she is going to do everything, I need not do anything. मैंने कहा मम्मी दो चार कर लेता हूं शादी, ऑफर इतना अच्छा है तो खरीद लो, पता नहीं ऑफर कब खत्म हो जाए। मम्मी ने कहा दो चार नहीं, ओनली वन। मैंने कहा पहले क्यों नहीं बताया, इतना साल मैं स्ट्रगल कर रहा था, she is going to do everything. मैंने तुरंत हाँ कर दिया। पता है विडंबना या आयरनी ऑफ मेरा लाइफ या ह्यूमन लाइफ का क्या हुआ? जिस लड़की से मेरी शादी हुई ना, उसकी मम्मी ने भी उसको वही बताया।
और जितने लोग यहाँ हंस रहे हैं ना, मैं सब जानता हूं आपके बारे में, ठीक है। I mean, उसकी मम्मी ने भी कहा बेटा शादी कर, शादी कर, शादी कर। लड़की ने कहा क्यों करो? उसकी मम्मी ने कहा तेरा होने वाला पति will earn for you, he will make your life complete, he will protect you, security, safety and everything, he will bear your kids. लड़की ने कहा डील बहुत अच्छा है। And today after 15 years of marriage, अभी भी मैं इंतजार कर रहा हूं कुछ करे। सो फॉर सर्टेन थिंग्स हमारा जो प्रोग्रामिंग है, maybe the society, peers, childhood, वो सब बिलीफ सिस्टम, स्पिरिचुअलिटी, एंड उसमें भी विशेष भगवान। Why am using the word God up front? क्योंकि जिस भी प्रोडक्ट का आप इस्तेमाल करते हो उस प्रोडक्ट का पूरा डिटेल या उसका जो इंस्ट्रक्शन मैनुअल कार्ड है वो मैन्युफैक्चरर देता है। आप नया गाड़ी खरीदोगे, फर्स्ट सर्विसिंग कब कराना है, सेकंड सर्विसिंग कब कराना है, कितना किलोमीटर प्रति घंटे से चलना चाहिए फर्स्ट किलोमीटर, कितने किलोमीटर का, you don't decide, अपने मन मर्जी से नहीं डिसाइड करते हो, वो मैन्युफैक्चरर डिसाइड करेगा। And you and I religiously follow it, क्योंकि अरे 15 लाख की गाड़ी खराब हो जाएगा इंजन। हम कितने ध्यान से हर चीज को। मुझे याद आता है जब मैं 12वीं कक्षा में आया, हमको कैसियो का कैलकुलेटर, साइंटिफिक कैलकुलेटर कहा गया। वैसे जिंदगी भर कहा कैलकुलेटर नहीं यूज करो, कैलकुलेटर यूज नहीं करो, कैलकुलेटर नहीं। 12वीं कक्षा में इतना आनंद आया कि कैलकुलेटर लेने को कहा। उसके साथ इतना मोटा एक थिक बुकलेट भी मिला, चाइनीज, जापानीज, फ्रेंच, क्या क्या भाषा में उसमें ये वाला फंक्शन ऐसे, वो वाला फंक्शन ऐसे, फलाना ऐसा है। यस और no? Can I ask you a question? Where is the instruction manual book of life? आप और मैं ही डिसाइड कर रहे, एक्सपेक्टेशन ओके है, गुस्सा ठीक है, परेशानी फाइन है। और प्लीज, इसीलिए मैंने कहा प्लीज डोंट बिलीव गिरीश, मैं भी नहीं, मैंने नहीं लाइफ नहीं बनाया है। मैन्युफैक्चरर कौन है? सम इंटेलिजेंट फोर्स, उसको भगवान कहो, ईश्वर कहो, नेचर कहो, सम पावर कहो, नॉमेनक्लेचर्स में आपको कुछ भी यूज कर लीजिए। वो आकर के बताता है कि ये जो रचना है, ये जो क्रिएशन है, इसके भी कुछ लॉज हैं और इसीलिए हम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। लाइफ में चैलेंजेस तो आएंगे, वो आप नहीं कर, ठीक कर सकते हो। फिर क्या कर सकते हैं जिसकी वजह से मेरा लाइफ इन सब संघर्षों के बीच रहते हुए भी मैं लाइफ के डेफिनेशनल टर्म्स में जिंदगी को भरपूर रीति से जी लूं, फुलफिल्ड, पर्पसफुल, मीनिंगफुल, मतलब ऐसा लगे ना कि यार कुछ मिस कर रहा हूं। और ये मिस करने का अर्थ ये नहीं है कि हमने खाया पिया, घूमा घामा, ये कर लिया, एंजॉय।
वो बहुत सुपरफिशियल या बहुत टर्शरी लेवल पर है। प्राइमरी लेवल पर वो फुलफिलमेंट वाली जिंदगी क्या हो सकती है, वो थोड़ा समझ। और ये बहुत जरूरी है कि हम बड़े इसको समझे और हम अपने नेक्स्ट जनरेशन को समझाएं। वहां तो और हालत कॉम्प्लिकेटेड है, बिलीव मी, बहुत कॉम्प्लिकेटेड। आई मीन, मैं मिलता हूं लोगों से, 8th standard girl, I will not tell anything further, I mean this could be hardly a week back. अब मैं आपको सुनाना, किस्सा सुनाना शुरू करूं तो पूरा दिन खत्म हो जाएगा। 8th standard girl is into drugs and the parents are well off. ऐसा नहीं है कि भाई कोई यू नो कम पढ़े लिखे नहीं, ब्यूटीफुल फैमिली, किसी चीज की कमी नहीं, studying in a very good wonderful international school. कहाँ है सेल्फ कंट्रोल? क्या हम शिक्षा दे रहे हैं इस बच्चे को? Physics, chemistry, mathematics, English, Hindi, please दीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। Where are we heading for? And those gaps जो है ना, उसका भी रूट कॉज आप देखोगे तो कहीं ना कहीं कुछ वल्नरेबिलिटी है, कुछ रियलिटी को हमको पता ही नहीं है, क्योंकि हम माता पिता भी वो बच्चे को एक्सपोज नहीं कर रहे, सेंसिटाइज नहीं कर रहे हैं। शायद हम भी वही ऊपर ऊपर लेवल पर पढ़, जिंदगी बना, ये कर, और पढ़ करके थोड़ा कम मार्क्स मिलेंगे तो कोटा देख लो, आईआईटी देख लो, you will find some suicide cases also. अरे आईआईटी मैं नहीं क्लियर कर पाया, ये बच्चा क्लियर कर पाया तो मुझसे तो सुपर ब्रिलियंट है, यस और नो। अब ये बच्चा जाकर वहां पर ऐसा क्या फ्रस्ट्रेशन है बताइए, ऐसा क्या चैलेंज है? तुम पीसीएम निकाल सकते हो हजारों लाखों बच्चों के तुलना में, you can clear IIT Mumbai, and what has made you so weak suddenly? That emotional, the behavioural aspect, वो, वो तो हमारे एजेंडा में ही नहीं है। हम, हमको लाइफ में ये सब तो दिख ही नहीं रहा है, इट्स ओनली ऊपर ऊपर ही सब चीजें दिख रही है, इसीलिए इतना चैलेंजेस नजर आ रहा है। रिलेशनशिप, थर्ड टेंशन का मुख्य कारण है बच्चे। भारत में मम्मी लोगों को सबसे ज्यादा टेंशन का कारण बच्चे, हाँ या ना? और आयरनी बताऊं, हम federation of gynaecological society of India के साथ मिलकर काफी रिसर्च भी किया है और बहुत सारा प्रोजेक्ट्स भी किया है स्त्री रोग विशेषज्ञों के साथ। और माँ बच्चे को जन्म देती है, आप माँ की आंखों में देखोगे ना तो आपको स्वर्ग नजर आएगा। ओ, she was waiting 9 months to have the baby. एक महिला के लिए इतना सुखदाई वो अनुभूति है जो हम पुरुष नहीं अनुभव, I mean the amount of pain she had endured to deliver the child, I mean we gents can never experience that. और माँ जब बच्चे को अपने गले से लगाती है डिलीवरी के बाद, ओहो जन्नत नजर आता है उनकी आंखों में, और उन, उनके जन्नत की दशा देखकर हम प्रसन्नचित्त हो जाते हैं, वाह, thanks God, thank God. Fast forward करूं, पंद्रह साल के बाद यही माता इस बच्चे को मेरे सामने लाकर कहती है, सर नाक में दम कर रखा, सुनता नहीं है, मानता नहीं है, पढ़ता नहीं है, क्या क्या कर रहा है पता नहीं। I have seen two days back I was in Nalco, Orissa. आप समझ रहे हैं कितना खोखला है, आज जन्नत और कल ओम शांति। Can I ask you a question? सफलता is an always concept or a sometimes concept? What do you strive for? लक्ष्य क्या रहता है? एक दिन सफल और चार दिन असफलता, या हमेशा सफलता? सुरक्षा, घर की सुरक्षा, सड़क सुरक्षा, हमेशा या कभी-कभी? हमेशा। प्रश्न पूछूं, खुशी, वो तो मैंने पहले दो चीज पूछ लिया इसीलिए बोल रहा हूं हमेशा। और जब मैं पूछता हूं खुशी is an always concept और समटाइम्स कंसेप्ट, 99% ऑफ द ऑडियंस इज वो तो कभी-कभी, हमेशा थोड़ी ना होगा। मैंने कहा क्यों? शादीशुदा है। <laughs> I said don't insult the, the institution of marriage, क्योंकि बच्चे हैं, मम्मी लोग बच्चे हैं, टेंशन। एक बार तो ऐसे मजाक में एक माताजी ने भी कह दिया, सबके सामने कहा, गिरीश जी ये बहुत शक्तिशाली है मेरी सहेली। मैंने कहा क्यों? बोला पहला एक टेंशन को पैदा किया, झांसी की रानी, she went for the second child also, दूसरा टेंशन भी पैदा किया। मैंने कहा माता जी क्या बोल रहे हो, you are insulting life. Tension का चौथा कारण वर्क, यस और नो, और उसमें भी विशेष वर्क में भी हमारे बॉस, और उसमें भी विशेष आर्म्ड फोर्सेस में छुट्टी नहीं मिलती है जब चाहिए। हाँ, बजाइए बजाइए बजाइए, आपका स्टैंडर्ड पता चल रहा है, सब उल्टी बात पे ही ताली बजाते हैं आप लोग, ठीक है ना। <laughs> माफी चाहिए। और पता नहीं, आ, मेरे को आप, आपका नहीं पता है, मैं अपने ऑर्गेनाइजेशन का बताता हूँ। मुंबई में हमारे जो बड़े साहब थे ना, पता नहीं उनको क्या वरदान प्राप्त था, सम गॉड गिफ्ट। उनका ब्लूटूथ इतना एक्टिव था ना, वो सेंस कर लेते थे। उनको दो किलोमीटर दूर से ही भनक पड़ जाती थी, छुट्टी मांगने आ रहा है, और वो वहीं से आदेश जारी कर देते, रुक, पीछे मुड़, तेज चल, इधर नहीं आने का। वैसे यहाँ पे स्टाफ कम है, वैसे यहाँ पर इतना कम है, तुम गिरीश तुम छुट्टी कैसे सोच सकते हो? I mean you should think about the organisation. मैंने कहा सर छुट्टी मत दीजिए, मेरा दुख तो सुन लीजिए कम से कम। उन्होंने कहा आ जाओ आ जाओ आ जाओ Girish. So I went into his cabin. मैंने कहा सर बहुत प्रॉब्लम है सर, वाइफ के साथ मेरा जमता नहीं है, बच्चा बीमार है, माँ को कैंसर हो गया है, छोटा भाई ने कोर्ट केस कर दिया प्रॉपर्टी को लेकर। बस मैं यूं गया और दो हफ्ते में आया।
वैसे तो डायलॉग है यूं गया और यूं आया, हमको तो अपना कस्टमाइज कर दिया, मैं यूं गया और पंद्रह दिन में आया। तो बड़े साहब जो है ना मुझे ऐसे घूर के देखने लगे, मैं स्टेयरिंग मी एट मी ब्लैंकली। मैंने कहा सर मैंने अपना दुख बता दिया सर, बस थोड़ा छुट्टी चाहिए था। पता है बड़े साहब ने क्या कहा? मुझे देखकर कहा, गिरीश अब तुझे मैं अपना दुख सुनाऊं? मैंने कहा नहीं रहने दीजिए सर, छुट्टी मत दीजिए, लेकिन दुख नहीं हैंडल कर सकता हूं आपका प्रॉब्लम तो हम प्लीज पूछ, पूछता हूं, बड़े साहब का टेंशन ज्यादा है या हमारा टेंशन ज्यादा है? आपका आपका एक परिवार है, उनके लिए तो पूरा पलटन ही परिवार है, हर परिवार के जन उनके लिए you know he is a father figure, so उनका स्ट्रेस तो और ज्यादा है। मैंने कहा नहीं सर आपका दुख मैं नहीं हैंडल कर सकता हूँ, छुट्टी मत दीजिए, बस जाता हूँ, थैंक यू सर, जय हिंद सर। बोला नहीं नहीं नहीं, एक मिनट रुको गिरीश, वो है ना रामलाल बाबू आज छुट्टी पर है, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, ये वाला फाइल जो है ना बहुत अर्जेंट करना था, ये आज तुम ले लो और शाम तक जाने के पहले मुझे रिपोर्ट दे के जाना। आया था छुट्टी मांगने, एक और उल्टा काम देख के, पर किस्मत ही फूटी थी, अब कुछ कर तो सकते नहीं थे। मैंने कहा जी सर, बिल्कुल सर, फाइल रखा, जय हिंद सर, मिलते हैं सर, हो जाएगा सर, चिंता नहीं करिए sir, team work sir, sincerity sir. साहब ने कहा जाइए कंप्लीट करिए। जैसे ही मैं उनके कमरे से बाहर निकला, आप लोगों के मुस्कुराहट से मुझे बहुत कुछ समझ में आ रहा है। <laughs> मैं तो अपनी संस्था के, ओ you had so much of respect, ji sir, yes sir, जय हिंद सर, और पीठ पीछे I don't know friends, you need to wait for the next two days, you will be expose to it. सामने वाले को पता चलेगा नहीं पता चलेगा क्या फ्रस्ट्रेटेड हो, इरिटेटेड हो, मुझे नहीं पता, लेकिन गारंटी है आपके पांच फुट छह इंच के शरीर को पता चलेगा। हमारे एक डॉक्टर सतीश गुप्ता सर है, उनका क्लास जरूर, आई मीन आई वुड तो सजेस्ट कि आप सब क्लास अटेंड करो, उनका क्लास नहीं मिस करना। ही इज अ डॉक्टर, उन्होंने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के साथ यहाँ पर आठ साल रिसर्च किया on a project called as regressing coronary artery diseases. You can regress your cholesterol deposit by meditation. सत्य ज्ञान, मुस्कुराहट, जो जीवन का मूलभूत you know ऑब्जेक्टिव है, उससे हम अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। I mean you should listen to him. इतना पावरफुल है, क्या पावरफुल है? लाइफ पावरफुल है। आपके अंदर जो सिस्टम है वो इतना शक्तिशाली है, बट हम उसको टैप ही नहीं कर रहे हैं और हम बाहर बाहर बहुत कुछ ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं। वो भी करिए, I am not saying no, टेंशन का पांचवा कारण वो है सर्टन अनकंट्रोलेबल फैक्टर्स। बारिश, कल हमारा वो एयरक्राफ्ट डिलेड, अब वो तो मैं नहीं कंट्रोल कर सकता हूँ ना। चाहते हैं हम अच्छा हो जाए, कोविड, लॉकडाउन, 140 रुपए किलो टमाटर, inflation, I mean I can not help it, I mean I have to face it. वो एक टेंशन का कारण हो सकता है। छठवां कारण हेल्थ। घर में, परिवार में किसी का भी हेल्थ ऊपर नीचे हो जाए तो हम थोड़ी ना खुश होंगे, थोड़ा सा स्ट्रेस आ जाता है, it's a challenging situation. Seventh कारण, too much to do, time नहीं है। पता है मनुष्य मुंबई में क्या कहता है? मरने, आप में से मुंबई में कोई, मुंबई के कौन कौन है? बॉम्बे, रेज योर हैंड। अच्छा, Delhi, okay, any other metropolitan city, capitals, Lucknow, अच्छा हाँ, तो इन इनकी भी ऐसे ही हो सकता है विशेषता। मुंबई के लोग पता है हम उनको कहते हैं थोड़ा मेडिटेशन सीखिए, थोड़ा स्लो डाउन करिए, तो पता है वो क्या कहते हैं? मरने की फुर्सत नहीं है। तो फिर मैं उनको थोड़ा हंसी में कहता हूँ, सर इच्छा जाहिर करिए, प्रबंध मैं कर दूंगा। I mean, I mean, the god of death is knocking your door and you say, come tomorrow, I don't have time to die. You're beyond. Look at the, the ignorance कहो या ignorantly ego कहो, समय नहीं है हमारे पास। क्या खूब किसी शायर ने कहा है, तुझे बेहतर बनाने की कोशिश में, not me, हाँ, तुझे, तुझे बेहतर बनाने की कोशिश में तुझे ही वक्त नहीं दे पा रहा हूं, माफ करना ए जिंदगी, तुझे ही जी नहीं पा रहा हूं। किसको अच्छा बना रहे हैं और किसके लिए इतना कुछ भागम भागी कर रहे हैं? For what and what? What am I trying to make better? And what is my present condition? I mean, this needs to be reflected and this needs to be, you know, told and sensitized to even young children. पढ़ रहा है वो डर के, वो पढ़ रहा है माँ डांटेगी, वो पढ़ रहा है फेल हो जाऊंगा, वो पढ़ रहा है दुनिया क्या बोलेगी, पढ़ रहा है फ्यूचर। वो बचपन से, आज भी हमको भी यही प्रॉब्लम है। यस और नो? और क्योंकि हम वैसे ही जी रहे हैं, हम उसको भी वैसे ही बता रहे हैं। What am I making him better और him her better? Am I preparing him for life? Maybe for the next generation, I need to at least reflect back and check, what is it that what am I doing? And it needs to be very, very seriously thought about. Forget about the whole world, at least me and my family. At the micro level, मैं इतना तो हमें अपनों से कितना हम उनके लिए कर रहे हैं, प्यार करते हैं, उनके लिए जी रहे हैं। अब ये चीजों को भी थोड़ा सा हमको I need to reflect. Tension का आठवां कारण, लास्ट, मैं वहां नहीं पहुंच पाया हूं जहां मुझे होना चाहिए। हमारी अपनी भी कुछ इच्छाएं होती है, खुद के लिए, परिवार के लिए। मैं चाहता हूं मेरी बेटी की शादी हो जाए, बच्चा सेटल हो जाए, इंजीनियर बन जाए, डॉक्टर बन जाए, मेरा गांव में अपना अच्छा घर हो, माता पिता को जो भी हेल्थ के चैलेंजेस है उनको गांव से उठाकर मैं अपने पास रख लूं, हमारे यहाँ फैसिलिटी है। कुछ कुछ इच्छाएं होती, लेकिन जैसा हम चाहते हैं वैसा कुछ हो नहीं रहा है। प्रयास जरूर कर रहे हैं, मेहनत हर व्यक्ति करता है। और पता है मनुष्य क्या कहता है हमको, जब हम कहते हैं नहीं थोड़ा और कुछ कर लो, क्या करें और सर, कर तो रहे हैं ना, अब इससे ज्यादा और क्या मरे। To the best of my ability and capacity I am doing it, but things are not turning my way, हो नहीं रहा है। तो फिर हमको थोड़ा सा इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन हो जाता है। एट रीजंस, करेक्ट? बहुत ध्यान से सुनिएगा। ये आठों कारण मेरे जीवन के तनाव का, स्ट्रेस का, गुस्से का, दुख का, परेशानी का, चैलेंजेस में प्रॉब्लम का कारण नहीं है, नहीं है, नहीं है और बिल्कुल भी नहीं है। ये सब जीवन की वास्तविकताएं हैं, सत्य है, रियल है। मे बी रियल, हाइपोथेटिकली मैं बता रहा हूं, ये मेरा और मेरी पत्नी का जमता नहीं है, रियल है। मेरे सिर के बाल नहीं है, रियल है। मैं कल रात को दो घंटे ही सोया हूं, रियल है। मेरे को थोड़ा बैक पेन है, वो रियल है। मेरे को थोड़ा आर्थिक समस्या है, वो रियल है। मेरा बच्चा पढ़ता नहीं है, वो रियल है। पता नहीं बोल बोल के थक गए, लेकिन सुनता नहीं है, मानता नहीं है। अब क्या और समझाएं सर, मेरे को थोड़ा सा आर्थिक चैलेंजेस है, वो रियल है। कल अचानक मुंबई में पांच बजे दस मिनट के लिए बारिश हुई, सेवन हंड्रेड मीटर वो विजिबिलिटी, वो बेचारा छोटा फ्लाइट स्किड कर गया और हम लोग फंस गए वहां पे साढ़े बारह बजे तक। रियल है। क्वेश्चन, आपको मुझे तनाव, दुख, परेशानी, चिंता, चैलेंजेस क्यों फील हो रहा है? ये तो सब सत्य है, हाँ या ना? पता है हमको ये सब इतना भारी क्यों लग रहा है? क्योंकि मैं इन सब रियलिटीज को, सत्यताओं को, वास्तविकताओं को किस प्रकार हैंडल कर रहा हूं उस पर निर्भर करता है मेरे लाइफ में दुख, तनाव, चिंता, भय, अशांति है या सुख, शांति, आनंद है। इसका तात्पर्य है मेरे जीवन में मेरा टेंशन का, तनाव का कारण सिर्फ एक ही व्यक्ति है, और वो कौन है? हाँ, जोर से बोलिए, मैं। इतना धीरे नहीं, आवाज गूंजना चाहिए, मैं। हाँ, ऐसा जोश के साथ बोलना, ठीक है? एक और बार रिपीट करिएगा, ठीक है? अभी नहीं, मैं fill, fill in the blanks last में। मेरे जी, मतलब घर तक आवाज जानी चाहिए। मेरे जीवन में मेरा दुख और टेंशन का कारण, काश आपके घर वाले सुन पाते।
आपका बच्चा मंदिर में जाके हंड्रेड परसेंट घंटी बजाकर हनुमान के मंदिर में जाके दो नारियल चढ़ाता और कहता, भगवान जी पहली बार मम्मी अक्कल की बात कर रही है। क्योंकि ताली फिर क्यों बजा रहे हैं? अच्छा पापा लोग ताली बजा रहे हैं। This was interesting. क्योंकि हम मम्मी पापा घर जाकर बस एक ही डायलॉग, तुम लोगों की वजह से, तुम लोगों की वजह से, तुम लोगों की वजह से। और यहां क्या कह रहे हैं? आहा, तो सुधरना, आप लोग जबरदस्ती तो नहीं कह रहे हो या मेरे दबाव में तो नहीं कह रहे हो? क्वेश्चन फ्रेंड्स, आपका बेटा घर आकर कहता है कि मम्मी कल मेरी गणित का एग्जाम है, मैथमेटिक्स एग्जाम है, paper, I have an exam in mathematics, ठीक है, मुझे मैथमेटिक्स नहीं समझ में आता है, बहुत टफ है, बहुत डिफिकल्ट है, मुझे नहीं लिखना पेपर, आपको बहुत पढ़ी है तो आप लिख दो जाके, I am just not going to write the paper mathematics. Question, माता पिता बड़े जो भी यहां बैठे, कैसे उस बच्चे को कन्विंस करोगे? मैं बताता हूं आपकी तरफ से, ठीक है। अगर मैं पापा होता तो मैं कहता बेटा परीक्षा तो तुझे ही लिखनी पड़ेगी, मुक्ति तो है नहीं। You I can not go and write the exam for you, it's not possible, it's not allowed ही नहीं है, पहली बात तो ये, तुझे ही लिखनी पड़ेगी। अब जब तुझे ही लिखना है, अब sensible mummy papa, certain realities of life, जिसको हम आध्यात्मिकता कहते हैं, बच्चे को ये बताएंगे बेटा तुझे डिफिकल्ट लग रहा है ना मैथमेटिक्स, वहां प्रॉब्लम है ना, हाँ तुम्हारे क्लास में साठ बच्चे हैं, जरूरी तो नहीं है साठों ही साठों को वो बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, कोई तो होगा जिसको हंड्रेड में हंड्रेड भी मिल सकता है, जिसको कल एग्जाम लिखने का मजा आएगा, किसी के लिए तो वो इजी हो, हो सकता है, एक दो तीन होंगे मैक्सिमम लोगों को शायद डिफिकल्ट होगा। हाँ पापा correct. Now the question is, उसको क्यों इजी लग रहा है और तेरे को क्यों डिफिकल्ट लग रहा है? इसको शायद इसीलिए डिफिकल्ट लग रहा है क्योंकि तुमने ध्यान नहीं दिया जब टीचर पढ़ा रही थी। मे बी तुम घर आकर के अध्ययन नहीं किया, you did not practice, you did not put effort, you are not sincere in mathematics. The moment कोई भी बच्चा अध्ययन करेगा, पढ़ने का प्रयास करेगा, समझेगा, प्रैक्टिस करेगा, सॉल्व करेगा, तो मे बी उसके लिए भी मैथमेटिक्स इजी हो जाएगा। यस और no? Can I ask you question? Mathematics को हटा दीजिए, वहां लाइफ को रख दीजिए।
So for you and me, this paper of life itself is posing so many challenges. और हमको उसको फेस करने में तकलीफ हो रही है, उसको हैंडल करने में तकलीफ हो रही है। उसका एक मूलभूत कारण यह है कि हमने लाइफ को समझा नहीं है, समझ ही नहीं रहे हैं, अध्ययन ही नहीं कर रहे हैं, हमको पता ही नहीं है इसके ऊपर भी अध्ययन प्रैक्टिस भी करना है। So a paper or a subject paper called as life also has to be understood, has to be practiced. और इसीलिए प्रजापिता brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय, ये विद्यालय है। मैंने तो यहाँ आकर एज अ स्टूडेंट, आज भी मैं स्टूडेंट ही हूँ, मैं पढ़ता हूँ, मैं सीख रहा हूँ, समझ रहा हूँ। और लाइफ कल की डेट में एक बहुत भारी प्रश्न डाल देता है, फिर मैं उसमें शायद पहली बार हार भी गया, फेल भी गया, I couldn't clear that particular question. I go back and check, अरे ये कौन सा सब्जेक्ट का है, इसमें कौन सा फॉर्मूला लगना चाहिए, इसमें इतना घुमा के क्यों दिया हुआ है, क्या इसका सॉल्यूशन प्रोबेबल हो सकता है। That that reflection is meditation, that reflection is spirituality. कि बस रोते रहूं, मेरे को नहीं लिखना, मेरे को नहीं पढ़ना, मेरे को नहीं करना, मेरे को, हम रो रहे हैं, फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं, इरिटेटेड हो रहे हैं for a subject called as mathematics. Is the student empowered? Has he understood what mathematics is? Life को भी ऐसे ले लीजिए। उदाहरण number two, Sachin Tendulkar, I mean I will take old examples. Sachin Tendulkar batting कर रहा है, शोएब अख्तर बॉलिंग कर रहा है, इंडिया पाकिस्तान का मैच है और वो 99 पर खेल रहा है। हम सब भारतीय चाहते हैं कि वो एक और रन बनाए, सेंचुरी बना लें। सचिन तेंदुलकर बैटिंग छोड़कर शोएब अख्तर के पास जाकर कहता है धीरे गेंद डालना तो बैटिंग करूंगा, हो गया कल्याण। ऐसा होता है क्या क्रिकेट? अरे आप ब्रेटली हो, शेन वॉर्न हो, लसित मलिंगा हो, मुथैया मुरलीधरन हो, बाउंसी पिचेस ऑफ ऑस्ट्रेलिया हो, turning track of South Africa, कोई भी हो, तुम्हारे छह के छह यॉर्कर लेंथ गेंद को फ्रंट फुट में जाके फुल टॉस बना के I hit it for a mighty six और अ फोर, वो मेरी काबिलियत है, वो मेरा कॉम्पिटेंसी है, वो मेरा पैशन है, वो मेरा love for the game of cricket है। It doesn't depend on you. Yes और नो? हाँ, तो घर जाइए, दरवाजा खटखटाइए, दरवाजा खुलते ही साथ मैडम ने आपको यॉर्कर लेंथ गेंद डाल दिया, तुम ऐसा क्यों कर रहे, तू ऐसा, अरे उसको वेल लेफ्ट जाने दीजिए, ऑफ साइड, वेल प्लेड, अरे नहीं, और ताली क्यों बजा रहे हैं? ये क्योंकि वेल लेफ्ट नहीं किए थे इसीलिए ताली बजा रहे। बोले पता ही नहीं था यार, यहां भी वेल लेफ्ट, वो टेस्ट मैच में होता ना, छह छह के छह के गेंद उड़ा रहा है।
एक बार मेलकम मार्शल बॉलिंग कर रहा था सुनील गावस्कर को, ठीक है, उसने हाँ बल्ला उठा दिया, तो कृष्णमाचारी श्रीकांत नॉन स्ट्राइकर एंड में था, बोला क्या वेल लेफ्ट, बोला वेल लेफ्ट नहीं, गेंद ही नहीं दिखा था। <laughs> कहाँ से गई पता ही नहीं। उस जमाने में वो मेलकम मार्शल बहुत तेज खेल। अरे life is a game, can you and I practice, you and I can understand the laws of the game and can enjoy. हो सकता हम अच्छे खिलाड़ी बन जाएं। So managing challenging situation is a wrong topic. There's nothing called as you can manage a situation. There's only one thing you can manage. आहा, एक ही चीज को मैनेज कर सकते हो और वो मैं हूं। ये मैं, मैं कौन हूं वो आपको कल सुबह पता चलेगा। मैं, मैं किडनी हूं कि लिवर हूं कि घुटना हूं कि नाक हूं, क्या हूं मैं? मैं में तो बहुत सारा चीज आ गया ना, उसमें भी बहुत कॉम्प्लिकेशन है। Who is this my that I need to be in complete control of? ठीक है, चलिए। सो सुधरना किसको है? क्या बात है जी। एक बार मैं गुजरात में प्रोग्राम कर रहा था, मैंने कहा मेरे जीवन में टेंशन का कारण कौन? किसी ने जवाब नहीं दिया। अब मैं नहीं बोलना चाहता था, मैं इतना समझाने के बाद I wanted them to say मैं, no, they did not say anything. I said maybe they have not understood. मैंने कहा मेरे जीवन में मेरा टेंशन का कारण कौन? Pin drop silence. तो मैंने सोचा इनको समझ में नहीं है, इशारों की भाषा से बता देता हूं। सो I said, सबने एक साथ कहा आप। मैंने कहा आप नहीं, मैं, मैं। बोला हाँ आप ही हो, खत्म करो प्रोग्राम, बहुत देर से बोर कर रहे हो, आपको जाने तो खाना खाना है, आप ही हो। इतना कंफ्यूजन छा गया था आप और मैं में कि पता ही नहीं चल रहा था कौन है टेंशन का कारण। So I need to change. Stress or anxiety or maybe depression at an extreme level is a pain that is coming to tell me, Girish, you need to change. सुबह उठने से लेकर रात्रि सोने तक जो कर रहे हो, खाना पीना, उठना बैठना, बात करना, आपका जो भी 24 घंटा, उसमें कहीं ना कहीं छोटा सा एक परिवर्तन, सकारात्मक परिवर्तन की आवश्यकता है। That's an indicator. Stress और ये बीमारी नहीं है, वो एक मापदंड है, एक पैरामीटर है which is coming to tell me. So can I change? Yeah, so let's change one thing अभी के लिए, ठीक है? अपने दोनों हाथ की उंगलियां ऐसे करिए, <clears throat> ओठों के किनारे रखिए, बहुत अच्छा, ऊपर की ओर धक्का लगाइए, मुस्कुराइए, वो कैमरा में देखिए जरा, हाँ वेरी गुड। अब मुस्कुराता हुआ चेहरा रखकर हाथ नीचे कर लीजिए।
कुछ लोगों, कुछ लोग ऐसे ही बैठते हैं। मैंने कहा सर हाथ तो नीचे करिए, उन्होंने कहा नहीं करूंगा। मैंने कहा क्या समस्या आपको? कहते गिरीश जी हाथ नीचे करता हूं तो चेहरा भी नीचे आ रहा है। मैं कहता हूं फिर भगवान ही भला करे आपका, ठीक है। मुस्कुराहट के लिए आपको जैक का इस्तेमाल करना पड़ रहा है, वेरी ग्रेव सिचुएशन। दोस्तों एक छोटा सा निवेदन है, can I request, is a wonderful august audience, I have a request, ठीक है। आज की बात नहीं है, जब आप अपने अपने वापस कर्म क्षेत्र में पहुंचेंगे, योर प्लेस ऑफ वर्क, घर, वहां की बात है, ठीक है। अगले 24 घंटे तक आपको ऐसे ही रहना है, consciously, deliberately, purposefully. That change you bring in. मुस्कुरा के आजू बाजू वाले को देखिए जरा, look at each other with a smile. और अगर आजू बाजू कोई नहीं मुस्कुरा रहा हो तो कृपया अपने दोनों हाथ की उंगली का योगदान दीजिए। अब ये हाल है, इनकी भी मुस्कुराहट हमारे हाथ में। Yeah. I have a request. Yeah. Next 24 hours. I mean, it doesn't start today. यहाँ तो सब अच्छा ही अच्छा है. The moment you touch your hometown, वहाँ मुस्कुराना है, ठीक है? All mummies here, mothers, घर जाकर बच्चे को कहना, वो मस्त एशिया कप 2023 इंडिया वर्सेस श्रीलंका देख रहा है, और आप घर में जाते ही साथ उसको कहना <laughs> बेटा मुझे पता है जब से मैं माउंट आबू गई आने तक तूने किताब को हाथ नहीं लगाया, <laughs> प्लीज टीवी बंद करके थोड़ा पढ़ाई कर ले। जब आप ऐसे कहोगे तो आपका बच्चा आपको ऐसे देखेगा और बोलेगा मम्मी क्या हो गया आपको, सूरज कहां से उगा है पता नहीं चल रहा है आज, अरे you are just not getting agitated. फिर से कहना हाँ बेटा टीवी बंद करके पढ़ ले, मम्मी लगता है आपको कोविड हो गया है, ठीक है, अब सिम्टम इतने खतरनाक है। एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार, एक घंटा, दो घंटा, चौबीस घंटा। Can I ask you question? वो आपका ब-, दसवीं में पांचवीं में पढ़ने वाला बच्चा दो दो घंटे तक टीवी देखने की गलत जिद कर सकता है, आपके कहने पर भी प्यार से कह रहे हो तो भी नहीं मान रहा है। I mean ठीक नहीं है, उसको मानना चाहिए, उसके लिए तो मम्मी कह रही है, वो इतना सेंसिबल नहीं है, उसको उतना बुद्धि नहीं है, वो टीवी देखना उसको अच्छा लग रहा है। वो बच्चा दो घंटे तक टीवी देखने की गलत जिद कर सकता है। आप और मैं बड़े माता पिता, more sensible, more mature, more life देखने वाले, दो घंटे तक हम मुस्कुराहट नहीं रख सकते। वो ज्यादा शक्तिशाली या आप ज्यादा शक्तिशाली? उत्तर मत दीजिए।
वो तो ना समझ है, वो तो छोटा है, मैं तो बड़ा हूं ना। फिर मैं एक बार प्यार से, दो बार प्यार से, तीन बार प्यार से, चौथी बार में टकलू गिरीश तू जा तेल लेने के लिए, तुम इतना लंबा चौड़ा जो वहां सुनाए थे, तुम हमारे घर आ जा, सासू माँ के दर्शन मात्र से तुम्हारी शांति भंग हो जाएगी। पहली बार मैडम ने इतना ताली बजाया सासू माँ के। That was interesting. तुम brahmakumaris वाले आकर के हमारे दो बच्चों को आधा घंटा मुस्कुरा के हैंडल करके बता दो, भाषण करना बहुत आसान है, करके तो देखिए। Look at the mindset, look at the belief. नहीं पॉसिबल है, नहीं पॉसिबल है। सफलता सदा पॉसिबल है, मेहनत करता है व्यक्ति, सुरक्षा सदा, तो खुशी भी तो सदा हो सकती है। वो प्रोग्रामिंग ही बचपन से, ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे थोड़ी ना होता है। So I am questioning that belief system. एक बार करके तो देखिए next 24 hours. Last one example, I take 2 more minutes, ठीक है? I know we are getting late for lunch. अब यहाँ से आप वापस घर जाएंगे। फॉर ऑल द मेन, आप गाड़ी चला रहे हैं from your work place to your residence और आइदर वे, आप जानते हैं ट्रैफिक का भारत में कितना अच्छा सेंस है, ठीक है ना। किसी ने पीछे से टक्कर मार दी है, ठीक है ना। भारत में बस ऊपर से ओवरटेक करना बचा है, बाकी मनुष्य कहीं से भी आ सकता है, कोई लॉ वॉ हमको कुछ पता नहीं है, दे आगे वाले आने वाले समय में ऊपर से भी ओवरटेक कर रहे हो, इतना कंजेशन है, और टक्कर मार दी, तो पता है आपको क्या करना है? हाथ से ऐसे नहीं करना, अंदर फ्लाइट डिलेड है, पता नहीं है कब पहुंचेंगे, लेकिन अब यहां देखना, वो बाहर तो बहुत कुछ दिख रहा है हलचल, अंदर अचल हूं, अडोल हूं, स्थिर हूं, स्थैर्यम हूं, खुश हूं कि उसकी वजह से मैं प्रभावित हो रहा हूं। मुस्कुराकर आपको 3 महावाक्य उच्चारण करने, अपने गाड़ी से उतरना, पीछे वाले ड्राइवर के पास जाना, वो घबरा रहा होगा, पता नहीं अब आप क्या-क्या सुनाने वाले हैं उनको। वो बहुत धीरे से विंडो पे नीचे करता है। पहला महावाक्य मुस्कुरा के उसको कहना, <laughs> भैया आपको चोट तो नहीं लगी? वो ऐसे आपको घूर के देखेगा जैसे आप धरतीवासी ही नहीं हो, आप कोई दूसरे ग्रह से टपके हुए, अरे यार मैंने इनका नुकसान पहुंचाया नहीं, नहीं, is inquiring about me. दूसरा मुस्कुरा के उसको कहना, <laughs> भैया क्या टक्कर मारी है आपने, आहा अब तो कंफर्म्ड है, you are not from planet earth, you have descended from some other planet. Third और अंतिम महावाक्य, ये बोलने से ही आपको शांति, सुकून, आपके ईगो को शीतलता की प्राप्ति होगी, your ego will be satisfied. और तीसरा महावाक्य है, कॉन्फिडेंटली आंखों में आंखें देख करके मुस्कुरा के उसको कहना, <laughs> भैया तुझे मैं नहीं छोड़ूंगा।
यही है ना अल्टीमेट, इसके अलावा तो हमको कुछ आता ही नहीं। तेरे को गाड़ी चलाना नहीं आता है क्या, तेरे को मैं छोड़ूंगा नहीं, यही कहिए, लेकिन खुशी से जिए, क्रिकेट खेलिए, वाइफ को हैंडल करिए, जॉब को हैंडल करिए, सामने वाला नहीं मानता है उसको भी हैंडल करिए, लेकिन दो ही चॉइस है, या तो मुस्कुरा के करो या गिड़गिड़ा के, फ्रस्ट्रेट होके, इरिटेट होके, होपलेस होके, हेल्पलेस होके करो। The choice is yours. और इसका रिजल्ट बताऊं, उस व्यक्ति ने आपके गाड़ी का पांच हजार रुपए का नुकसान पहुंचाया, let us assume आप इस हार्ट का नुकसान पहुंचा रहे हो, आप इस पैनक्रियास का नुकसान पहुंचा रहे हो, आप बीपी का नुकसान पहुंचा रहे हो, वो डॉक्टर सतीश गुप्ता आपको बताएंगे। अब बताइए वो गलत या मैं गलत? वो पांच हजार रुपए तो मिल सकता है, ये हार्ट बहुत तकलीफ है, ये पैनक्रियास वापस काम कर रहे, ये बहुत तकलीफ है। तो हम बुद्धिजीवी हो गए गाड़ी खरीद कर, या we are more worse as far as life is concerned. गाड़ी में हम अच्छे हैं, things, possessions, qualification, post, bank balance, with due respect you should have it, मेरे को, मेरे को भी चाहिए, there is nothing wrong about it. पंद्रह साल मेहनत की मैंने, दिन रात एक कर दिया, खाया नहीं, सोया नहीं, आराम नहीं किया, घूमा नहीं, ड्रीम कम ट्रू, पिचासी लाख का मर्सिडीज बेंज खरीदा, खुश हो गया। पत्नी को कहा सरप्राइज गिफ्ट, बोला क्या है? मैंने कहा तैयार हो, हनुमान मंदिर पहुंचो, वहीं दूंगा। और मैं वो न्यू ब्रांड गाड़ी शोरूम से डिलीवरी लेकर सीधे हनुमान मंदिर, हनुमान मंदिर जो गली है बहुत सकरी, मतलब नैरो रोड, और मैं लेके जा रहा था, सामने से एक ऑटो रिक्शा, उसने करके स्क्रैच लगा दिया। दोस्तों स्क्रैच 85 लाख का गाड़ी पे नहीं लगा, स्क्रैच जिसने ये कर दिया माना लाइफ गया है। क्या किया पंद्रह साल, और एक झटके में आपका वो ऑटो रिक्शा ड्राइवर, और अगर उसने ऑटो रिक्शा ड्राइवर ने स्क्रैच लगाने पर भी <laughs> तो आप you know the value of life, you know the value of the car, और उस कार से आप you are risking this beautiful piece of life. इसका रिप्लेसमेंट नहीं है फ्रेंड्स, इसका रिपेयर भी बहुत डिफिकल्ट है, वो तो शायद हो सकता है। एक छोटा सा निवेदन है, अगले चौबीस घंटे तक <laughs> अभी खाना खाने जाएंगे, पता चला भिंडी की सब्जी है जो आपको पसंद नहीं है। <laughs> अपने साथी को या वाइफ को जो भी आपके साथ आए हैं उनको कहना I love you, तू खा ले पूरा, मैं अचार के साथ खा लूं। Can I ask you, भिंडी आपको हिला सकता है तो फिर I have serious doubts on your credentials. वो, वो घोषाल भाई ने मेरे बारे में क्या क्या कहा ना, आईआईटी और क्या क्या, सब बकवास है friends, it's no worth. If I can also get irritated at a, at a, at a drop of a hat, क्या मतलब इतना क्वालिफाइड होकर आपको तो छोटी छोटी बातों में यहाँ पे तो कंट्रोल ही नहीं है। ठीक है, थोड़ा मुस्कुराइए, वेरी गुड। एक मिनट मेडिटेशन करते हैं, ठीक है। आज हमने क्या समझा? मेरा जीवन मेरे हाथ में है। सिचुएशन, पीपल, सर्कमस्टांसेस कुछ भी हो सकते हैं, but I can make it good. आप आंखें खोल कर या आंखें बंद करके भी मेडिटेशन कर सकते हैं। रिलैक्स होकर के बैठे, अलर्ट होकर के बैठे। In these moments of silence, I feel I am all alone in this auditorium. अकेला हूं, लेकिन मन शांत, मन शीतल है, किसी बात की कोई चिंता नहीं, क्योंकि मैंने एक चीज समझ लिया, चिंता करके फायदा नहीं। Can I make this moment a very beautiful moment, a very pleasant, meaningful moment? किसी बात का कोई दबाव नहीं, प्रभाव नहीं। और अगर आपका मन कहीं जा भी रहा है बाहर, उसको बहुत प्यार से लेकर आए। हे मन, तुम मेरे बहुत प्रिय मित्र हो, be with me for the next couple of moments. You're not supposed to go anywhere. कितना हल्कापन, कितना शांति। और इस शांति की अवस्था में जहां मन शांत है, मैं एक सकारात्मक विचार क्रिएट करता हूं। मेरा जीवन बहुत श्रेष्ठ है, परमात्मा क्रिएटर ने उसे बहुत ब्यूटीफुल बनाया है और वो रियल है। शायद मैंने उसे, उस ब्यूटी को नहीं समझा, उसकी वास्तविकता को नहीं पहचाना। मुझे जिंदगी को सीखना है, समझना है, पढ़ना है, प्रैक्टिस करनी है। और यही जिंदगी जो लग रहा है बहुत डिफिकल्ट, मजा आएगा। टीचर कितने भी परीक्षा ले ले, I am prepared to face difficult questions and I am confident I will score good marks, क्योंकि I have understood life, I have practiced it, I have been taught by the master itself. सचमुच मन शांत और शीतल। ऐसे कुछ क्षण निकाल करके हम अपने जीवन को रिफ्लेक्ट करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। Thank you God, thank you Brahma Kumaris, thank you Security Services Wing, thank you our self to come here and attend this particular course. मेरा भाग्य बहुत अच्छा है कि हम जीवन को एक नए दृष्टिकोण से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। मैं बहुत खुश नसीब हूँ, मैं अपने परिवार से प्यार करता हूँ, अपने जॉब से, जिंदगी से मुझे प्यार है। ये जो जिंदगी रूपी सब्जेक्ट है, I from today onwards have started loving it. And if you love anything, it will become easy. मुस्कुराते हुए धीरे से आंखें खोलें। अगर आपने आंखें बंद किया है, बहुत प्यार से कहें ओम शांति। अपने दोनों हाथ को अच्छी तरह रब करें, <clears throat> फील करें उस ग्रेस को, उस रॉयल्टी को, शांति को, जीवन के ब्यूटी को। सबने फेयर एंड लवली लगा लिया? ऐसे ही लगाते ना फेयर एंड लवली। अंदर भी एक fair and lovely, life is also fair and lovely, हमारे बोल भी फेयर एंड लवली, हमारे कर्म भी love fair and lovely. Thank you so much. I really enjoyed interacting with you. I hope the same at your end. Om Shanti. Just 2 minutes. कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं गोशाल भाई?